नमस्कार दोस्तों, स्वागत है PARAG BOUTIQUE channel पर। दोस्तों आज आपको एक स्कूल की kurti cutting करना सिखाऊंगा और आप लोगों को आज बताऊंगा कि स्कूल की कुर्ती में कितने मीटर कपड़ा लगता है। ये देखिए फुल आस्तीन की कुर्ती है, तो इसके अंदर क्या किया है, मैंने लिया है सवा दो मीटर कपड़ा। लेकिन सवा दो मीटर कपड़ा होने के बाद में भी आस्तीन की लंबाई बीस इंच नहीं निकल रही है। तो मैं किस प्रकार से इसकी कटिंग करता हूँ देखिए। मैं एक पल्ले को ऐसे तिरछा बिछा लूँगा, मतलब एक पल्ला बिछाएंगे हम, दोनों एक साथ कपड़ा नहीं बिछाएंगे, ठीक है ना। और उसकी मैं आपको कटिंग करना सिखाऊंगा। देखिए यहाँ से ये पैंतीस इंच के लगभग है, यानी छत्तीस सैंतीस है ना। और यहाँ पर ऊपर देखिए कपड़ा कम पड़ रहा है, यानी ये इक्कीस इंच हमारी आस्तीन लंबाई नहीं निकलेगी। तो हम क्या करेंगे इसको, अब हम इसको सिंगल सिंगल पल्ला काटेंगे और साइड का जो रहेगा ना कपड़ा, उसमें हम निकालेंगे आस्तीन को। ये देखिए दो निशान मैंने नीचे रखे हैं और ये किस काम में आएंगे, हमारा नीचे फोल्ड करने के। अब यहाँ से देखिए जैसे पैंतीस इंच मेरी कुर्ती की लंबाई है, तो मैं इसे कितना रखूँगा, साढ़े छत्तीस इंच, ठीक है। कुल मिलाकर ये देखिए नीचे से ऊपर तक साढ़े छत्तीस इंच रख ली है। अब क्या करना है, ये जो ऊपर वाला निशान है ना, इस पर एक मार्क लगाएंगे। अब यहाँ से क्या करेंगे हम, यहाँ से रखेंगे सात इंच। सात इंच आर्म होल की लंबाई रखना है, जो कि हमारा फ्रंट में जैसे रहता है ना, कॉलर वाले में सात इंच की रखते हैं। देखिए कमर का निशान चौदह पर रखा है और उन्नीस इंच पर रखा है कट का निशान। ये कट मैंने पहले ही मेजरमेंट ले लिया था ऊपर से, तो उसको देखिए सभी निशानों को तैयार कर लिया हमने। अब क्या करना है, देखिए जैसे थर्टी टू चेस्ट है, ट्वेंटी एट कमर है और इसी प्रकार से अठारह इंच हाफ में मैंने नापा हुआ है, तो हाफ में अठारह इंच हिप है, है ना, यानी बत्तीस चेस्ट है। तो इस पर चार इंच प्लस करेंगे हम मार्जिन लूजिंग के लिए और ये हो जाएगा छत्तीस। यहाँ पर रखेंगे हम नौ इंच, वन फोर आता है ना, नौ इंच आएगा है ना छत्तीस का। और जैसे ट्वेंटी एट है, यहाँ पर भी हम चार इंच प्लस करेंगे और ये हो जाएगा मेरा थर्टी टू यानी आठ इंच। और देखिए हिप पर मैंने अठारह इंच रखा हुआ है, यहाँ पर डेढ़ इंच की मार्जिन दे देंगे हम एक्स्ट्रा में। और ये देखिए ये जो चार इंच लूजिंग बता रहा हूँ, ये सिर्फ और सिर्फ है ना स्कूल वाली जो कुर्ती रहती है ना, स्कूल के जो बच्चे रहते हैं उनको लूज फिटिंग पहनने की आदत रहती है, जैसे रेडीमेड कपड़े पहनते हैं ना, इसलिए। तो इसीलिए मैंने इसको क्या किया हुआ है, चार इंच की लूजिंग दी है। कमर पे भी चार इंच की लूजिंग दी है और हिप पर भी चार इंच की लूजिंग। जैसे हिप अगर चेस्ट बत्तीस है तो हिप भी इसकी बत्तीस तैयार आती है, तो फिर उस पर हम चार इंच लूजिंग देंगे तो वो हो जाएगा हमारा छत्तीस। छत्तीस का आधा होता है अठारह इंच, ठीक है ना। इसी प्रकार से हम कुर्ती की कटिंग करते हैं स्कूल वाली। अगर ये जनरल कुर्ती रहती तो उसकी फिटिंग अलग से देना होगी, लेकिन स्कूल की अगर है तो इसी प्रकार से आप निशान लगाएंगे, आपकी कुर्ती कभी भी बिगड़ेगी नहीं। ठीक है, तो देखिए दोस्तों इस प्रकार से हमने इसकी पूरी मार्किंग की है। अब एक सेफर लेंगे और सेफर की मदद से यहाँ पर राउंड कर देंगे ऐसे। स्कूल की kurti कटिंग आपको इसी प्रकार से करनी चाहिए। मेरा ये अनुभव है कि जब बच्चे रेडीमेड कपड़े पहनते हैं तो वो कैसे लूज कपड़े पहनते हैं और अचानक उनको स्कूल के कपड़े पहनने की बारी आ जाती है और स्कूल के कपड़े अगर हमने फिटिंग में बना दिए तो वो फिर कभी भी है ना उस फिटिंग को सहन नहीं कर पाते हैं कुर्ती की, और फिर हमको बार-बार लूजिंग करने के लिए वापस आती है। तो हम हमेशा स्कूल की कुर्ती में चेस्ट में चार इंच की लूजिंग देते हैं, कमर में चार इंच की लूजिंग देते हैं और फिर उसके हिसाब से हम ऐसे निशान लगा लेते हैं सभी। ये देखिए यहाँ पर भी ये मैंने सवा इंच साइड में रखा है घेर मोड़ने के लिए। अगर दोस्तों देखिए ये बात आपको समझ में आ गई हो तो मुझे ज़रूर बताइएगा कमेंट्स बॉक्स पर, क्योंकि हम कभी भी स्कूल की कुर्ती इसी प्रकार से कटिंग करते हैं। ठीक है, क्यों? क्योंकि स्कूल की कुर्ती में ज़्यादा फिटिंग देंगे हम तो फिर वो दिक्कत आ जाएगी। अब देखिए हम कटिंग करेंगे शोल्डर। शोल्डर में गला आगे का कितना रखना है, पीछे का कितना रखना है, ये सभी चीज़ मैं यहाँ पर बताऊंगा। जैसे चौदह इंच शोल्डर है तो इसे मैंने सवा चौदह इंच पर रखना है। ये देखिए ऐसे एक हेम्बर मैंने आगे बढ़ा दिया तो ये हो गया सवा चौदह इंच, यानी सात इंच दो पॉइंट। अब ये जो गला है ना, गला मैं ढाई इंच रखूँगा आगे का, और पीछे का गला कितना रखना है चलिए अभी बताऊंगा, है ना। पहले हमने आगे का गला ढाई इंच रखा, इसे याद रखना आप लोग, मुझे बताना कि मैंने ढाई रखा तो पीछे गला कितना इंच रखा था। ठीक है, ये देखिए जितने भी हमारे पास बिगनर्स है वो लोग इस बात का पूरा ध्यान रखेंगे। मैंने गले की लंबाई नीचे पौने तीन इंच रखी है और गले की चौड़ाई ऊपर ढाई इंच रखी है। यहाँ से मैं एक इंच डाउन कर दूंगा शोल्डर को, ताकि ये क्या है आर्म होल के वहाँ पर झोल नहीं आएगा, इसीलिए इसको डाउन करना ज़रूरी है। ठीक, यहाँ पर मार्क लगाया, ये यहाँ पर देखिए सेवन पॉइंट टू फाइव है तो यहाँ पर मैं रखूँगा सिक्स पॉइंट सेवन फाइव। ठीक है, यानी आधा इंच लगभग कम। और ऐसे मिलाकर यहाँ पर हमको क्या करना है, आर्म होल की मिला देना है गोलाई। ऐसे कोई ज़रूरत नहीं है इतनी ज़्यादा बड़ी, आराम से ये गोलाई लग जाती है। अब क्या करना है हमको, ये जो है ना पूरा मेरा आपको समझ में आ गई होगी कटिंग, और इसके बाद मैं अब इसको कटिंग कर देता हूँ। ये देखिए ऐसे जैसे निशान हमने लगाए हैं वैसे ही हमको कटिंग करना है। गला पौने तीन इंच लंबा था और ढाई इंच चौड़ा था। पीछे का गला कितना रखना पड़ता है, कैसे कटिंग करना पड़ता है, शोल्डर में हमको ऊपर कितना बढ़ाना पड़ता है, ये सभी चीज़ आपको अभी बताऊंगा मैं। और आप लोग ध्यान रखिएगा, इस प्रकार से अगर कटिंग करना है तो स्कूल के कपड़े ऐसे ही मेजरमेंट से कटिंग कर देंगे, कभी भी आपके पास कुर्ती वापस नहीं आएगी कि मुझे लूज करके दीजिए। मैं स्कूल के कपड़े बहुत बनाता था अभी तक, लेकिन मैंने ये बातें सब ध्यान रखी है कि कितनी लूजिंग देंगे तब कपड़ा हमारे पास वापस नहीं आएगा। और अगर हम लूजिंग इस पे दो इंच तीन इंच की दे देंगे तो ये वापस आ जाते हैं, टाइट हो जाते हैं। ठीक है, अब देखिए ये बैग हम यहाँ रखेंगे ऐसे। हमने उसी प्रकार से कपड़े को फोल्ड कर लिया है एक साइड और फिर इसको बिछा दिया है, है ना। अब यहाँ क्या करना है, अब देखिए जैसे ये हमारा बैग है ना, इसको मैं पहले सही कर देता हूँ कटिंग, जो मार्किंग है वहाँ से। अब हमको क्या करना है, यहाँ पर यहाँ पर हमको वन इंच और सेवन फाइव यानी वन पॉइंट सेवन फाइव ऊपर बढ़ा लेना है। यहाँ पर भी वन पॉइंट सेवन फाइव ऊपर बढ़ा लिया हमने। इस निशान को हम सीधे लगा देंगे यहाँ तक, इस निशान को भी सीधे लगा देंगे यहाँ तक। ठीक है, अब देखिए यहाँ पर ये जब जमाऊंगा ना मैं पूरा, तो फिर आप देखिएगा किस प्रकार से बैठेगा। यहाँ देखिए ढाई, ठीक है, ये ढाई इंच है। अगर आपने पीछे भी ढाई काट दिया तो आपकी कुर्ती बिगड़ गई समझ लीजिए। मैंने यहाँ पर पीछे का गला सवा तीन इंच रखा हुआ है और देखिए ये ऐसे मिला दिया है। ठीक, अभी आपको समझ में आ गया है ऐसे। ये ध्यान रखना है आपको, ये चीज़ें ध्यान रखना है। अगर आपने नीचे का गला ढाई और पीछे का गला भी ढाई रख लिया तो फिर आपकी कुर्ती बिगड़ जाएगी, चाहे कोई भी बात हो। ठीक है, अब आपको क्या करना चाहिए मैं आपको बताता हूँ। अपने को यहाँ पर ढाई, यहाँ पर सवा तीन ये रख लिया है मैंने। अब नापेंगे क्या चीज़, ये है हमारा कितना आ रहा है, पाँच इंच में एक पॉइंट कम। ठीक है, यहाँ पर पाँच इंच में एक पॉइंट कम है। इसको हम ऐसे देखेंगे और यहाँ से देखेंगे, यहाँ पर रखेंगे और यहाँ लगाएंगे पाँच इंच में एक पॉइंट कम। ठीक है, अब देखिए यहाँ से हमको ये हमारा फ्रंट का शेप है इतना, और बैक का देखिए लगभग पॉइंट सेवन फाइव आगे बढ़ गया है। इस तरह से ये आगे नहीं बढ़ेगा तो आपकी कभी भी कुर्ती कॉलर वाली बिगड़ जाएगी, सही नहीं बनेगी। ठीक है, ये बाहर जाएगा और फ्रंट का देखिए आपको मालूम है हिस्सा अंदर रहता है तो अंदर आना चाहिए। इसी प्रकार से आपको सारी टेक्निक लगाकर कटिंग करना चाहिए, तभी आपकी कुर्ती बिल्कुल शेप में बैठेगी। ये देखिए फ्रंट का निशान है ऐसे। ठीक है, अब यहाँ पर देखिए कितना है और इसको देखिए गुलाई कितनी है यहाँ से। अब ये दोनों मिल गई है। अब इसके बाद देखिए यहाँ पर ऊपर कैसी गुलाई आई है, ये सभी गुलाई को बढ़िया ध्यान से देख लीजिए और इसकी कटिंग कर लीजिए। आपको अगर ये video एक बार में नहीं समझ में आया तो आप इसको दो तीन बार रिवर्स करके देखिए, जब आपको समझ में आ जाएगा। कोई भी video हो, अगर एक बार में समझ में नहीं आता है, जहाँ पर भी पॉइंट पे, उस जगह पर रिवर्स करके दो तीन चार पाँच बार देख लीजिए, आपको सारी चीज़ें समझ में आ जाएगी। मुझे भी कई बार कोई चीज़ सीखना होता है तो एक बार में तो समझ में नहीं आती, तो हम उसी video को तीन चार बार देखेंगे तो समझ में आ जाएगी। ये देखिए आस्तीन कटिंग करेंगे, डबल कपड़ा रख लिया है मैंने। ये यहाँ पर जो जगह है ना, यहाँ पर देखिए चौड़ा कपड़ा है और नीचे देखिए कम। अगर मैं सिंगल काटा एक साथ रखकर तो ये जो नीचे कम है ना, उतना ही कपड़ा आता मेरे पास। अब देखिए ये मैंने यहाँ से रखा है, यहाँ से मैं रखूँगा बीस इंच लंबाई है तो साढ़े बीस इंच पर आधा इंच हमारा ऊपर दबेगा। और यहाँ पर रखेंगे ऐसे सवा आठ है और यहाँ पर देखिए सवा इंच की मार्जिन, सवा चार है, साढ़े आठ इंच आस्तीन की गोलाई है। अब यहाँ पर से तीन इंच में रखूँगा आर्म होल की लंबाई, तीन इंच पर एक मार्क लगा लेंगे ऐसे। और यहाँ से देखेंगे साढ़े सात इंच रखना है हमको आर्म होल की गोलाई, ये साढ़े सात रखेंगे, जैसे पंद्रह हमारा आर्म होल है तो इसको मिलाकर यहाँ से ऐसे सीधे निशान लगा लेंगे और ये बन गई गोलाई। अब क्या करना है हमको, यहाँ पर ऐसे स्केल रखना है, हल्का सा राउंड शेप है बीच में देखिए, और इसको निशान लगा दिया, यहाँ से भी निशान लगा दिया, ये मार्किंग हो गई। अब इसकी कटिंग कर लेते हैं। दोस्तों देखिए ये video हमारा अब बहुत जल्द कंप्लीट होने वाला है। अगर आपको इसकी स्टिचिंग का video देखना है तो अगला video ज़रूर देखिएगा, उस पर मैं नेहरू कॉलर कैसे बनाते हैं वो बताने वाला हूँ। तो देखिए video पसंद आएगा तो लाइक करना, चैनल पर न्यू है तो सब्सक्राइब करना, ठीक है, और बेल आइकन का बटन दबाना ऑल के ऑप्शन के साथ। मिलते हैं किसी नेक्स्ट आइडिया।